Hello friends and welcome to learn easy. दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की श्रृंखला का ये हमारा दूसरा पार्ट है और अंतर्राष्ट्रीय संगठन की श्रृंखला के पार्ट वन में हमने संपूर्ण जानकारी हासिल की थी यूनाइटेड नेशंस की, संयुक्त राष्ट्र संघ की हमने यूएनओ की संपूर्ण जानकारी जो है हासिल की थी पार्ट वन में। और इस पार्ट में मतलब पार्ट टू में हम चर्चा करेंगे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक और विश्व स्वास्थ्य संगठन, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और डब्ल्यूएचओ, इन तीनों की संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में हासिल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारी जितनी भी सीरीज रनिंग है जिससे उसके अपडेट्स आपको तुरंत वहां से प्राप्त हो। साथ ही साथ वीडियो को लाइक जरूर करें और अधिक से अधिक शेयर करें जिससे अधिक छात्र इसका लाभ प्राप्त कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और बात करते हैं सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की जो स्थापना हुई थी वो 27 दिसंबर 1945 को वाशिंगटन मतलब अमेरिका में हुई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब की गई और कहाँ की गई? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 27 दिसंबर 1945 को वाशिंगटन में की गई। वाशिंगटन अमेरिका में इसकी स्थापना हुई। कब हुई? 27 दिसंबर 1945 को। जो मूल रूप से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने अपना कार्य आरंभ किया वो मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से आरंभ किया, मतलब लगभग दो साल बोल सकते हैं, लेकिन दो साल से कुछ कम समय लगा जब इसने वास्तविक रूप से अपने कार्य पद्धति को अपनाया। तो जो वास्तविक रूप से कार्य कब स्टार्ट किया अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने, वो मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से आरंभ किया। जब इसकी स्थापना की गई थी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की, उस समय उनतीस संस्थापक सदस्य देशों ने हस्ताक्षर करके इसकी स्थापना की थी। मतलब 27 दिसंबर 1945 को जब इसकी स्थापना हुई थी उस समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी? 29। 29 मतलब 29 सदस्य देशों ने इस पर हस्ताक्षर करके अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना की थी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। डीसी का मतलब क्या होता है? तो डीसी का मतलब अगर आपको मालूम है तो जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में, नहीं तो अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि डीसी का मतलब क्या होता है। कभी-कभी डीसी का मतलब भी पूछ लेता। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो मुख्यालय है वो वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। तो डीसी का फुल फॉर्म डी और सी जो है इसका फुल फॉर्म आपको कमेंट करके बताना है। आगे बात करते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है आईएमएफ है, इसका जो अन्य कार्यालय है वाशिंगटन डीसी में तो इसका मुख्यालय हो गया, हेड ऑफिस हो गया। इसके बाद जो अन्य ऑफिसेज हैं वो पेरिस और जिनेवा में भी स्थित है। इस प्रकार पेरिस, जिनेवा और अन्य जगहों पर जो ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्यालय सॉरी कार्यालय है, जबकि मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। अब बात करते हैं क्यों स्थापित किया गया। जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष था उसकी स्थापना क्यों की गई, जरूरत क्या पड़ी? तो इसका जो उद्देश्य है वह आर्थिक स्थिरता सुरक्षित करना, आर्थिक प्रगति को बढ़ाना, गरीबी को कम करना, रोजगार को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सुविधाजनक बनाना। मतलब जो आर्थिक स्थिति संपूर्ण विश्व की चरमरा गई थी विश्व युद्ध के बाद, तो उसमें आर्थिक स्थिति को सुरक्षित करना, साथ ही साथ आर्थिक रूप से देशों की प्रगति करना, और जो जब आर्थिक रूप से प्रगति होगी तो उसका जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों इफेक्ट होंगे, गरीबी की कमी होगी और रोजगार इससे बढ़ेगा, और अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार है उसको और सुविधाजनक बनाना, ये इसके मुख्य उद्देश्यों में शामिल था। मतलब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के जो उद्देश्य थे वो मुख्य रूप से सारी आर्थिक गतिविधियों पर ही आधारित थे, जिसमें गरीबी को कम करना, रोजगार को बढ़ावा देना, आर्थिक स्थिरता सुरक्षित करना, आर्थिक प्रगति को बढ़ावा देना, ये सब शामिल थे। और इसके जो संस्थापक देश थे उसकी चर्चा हमने की, 29 थे, और वर्तमान में वर्तमान में इसके जो कुल देश हैं वो एक सौ नवासी हैं। 189 इसके कुल सदस्य देश हैं इन अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के। और जो सबसे लेटेस्ट सदस्य देश हैं, जो सबसे अंत में सदस्य बना वो देश नेहरू है। नेहरू जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सदस्य देश सबसे लास्ट में बना और यह एक सौ नवासीवां सदस्य बना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की एक विशेष मुद्रा है जिसको एसडीआर कहते हैं। यहाँ पर यह इंपॉर्टेंट है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की जो विशेष मुद्रा है उसको एसडीआर के नाम से जाना जाता है। और जो एसडीआर है उसमें यूरो, पाउंड, येन और डॉलर ये सब शामिल होते हैं। कौन कौन से? यूरो, पाउंड, येन और डॉलर, ये मुद्राएं एसडीआर में शामिल हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की विशेष मुद्रा को क्या कहते हैं? एसडीआर। एसडीआर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की विशेष मुद्रा को कहा जाता है और इसमें यूरो, पाउंड, येन और डॉलर शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के की जो प्रबंधक प्रबंध निदेशक हैं वो क्रिस्टीना लेगार्दे हैं। क्रिस्टीना लेगार्दे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध निदेशक हैं। अब बात करते हैं विश्व बैंक की या फिर वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक क्या है? तो विश्व बैंक की स्थापना, विश्व बैंक की जो स्थापना हुई, जो वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई, वो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के फलस्वरूप वर्ष 1945 को की गई। तो इसकी स्थापना भी 1945 में ही हुई विश्व बैंक की, और ब्रिटन वुड सम्मेलन के फलस्वरूप इसकी स्थापना की गई और इसने अपना जो कार्य आरंभ किया वो एक वर्ष के पश्चात जून 1946 को अपना कार्य आरंभ कर दिया। विश्व बैंक ने अपना कार्य आरंभ किया 1946 जून में। उद्देश्य क्या था विश्व बैंक की स्थापना का, अगर इसकी बात करते हैं तो इस बैंक की स्थापना का मुख्य उद्देश्य निर्धन, साधनहीन तथा विकासशील देशों की वित्तीय और तकनीकी सहायता करना है। मतलब जो देश गरीब हैं, साधनहीन है, जिनके पास साधनों की कमी है या फिर विकासशील देश हैं जो विकास की गति को पकड़े हुए हैं और निरंतर आगे बढ़ रहे हैं या और ज्यादा प्रगति करना चाहते हैं, तो ऐसे देशों का वित्तीय रूप से सहायक होना और तकनीकी सहायता है, टेक्निकल सर्विसेज उनको प्रोवाइड कराना, यह मुख्य उद्देश्य था वर्ल्ड बैंक की स्थापना का। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। तो विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वो भी वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। इसके पहले हमने चर्चा की आईएमएफ की, तो आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ स्थित था? आईएमएफ का मुख्यालय वो भी वाशिंगटन डीसी में ही स्थित था। विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो किम योंग किम, जो जिम योंग किम है, जिम योंग किम यह विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष हैं। और विश्व बैंक के सदस्यों की संख्या एक सौ नवासी है। विश्व बैंक के सदस्यों की संख्या जो है वो 189 है। और अब बात करते हैं आगे विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO. विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या है और इसकी स्थापना क्यों की गई, इसकी संपूर्ण चर्चा करते हैं। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी जो स्थापना हुई वह 7 अप्रैल 1948 को हुई। अगर क्रम से रिलेटेड सवाल पूछा जाता है तो आपको इनके क्रम याद रखने हैं, चाहे वो यूएनओ का हो या फिर आईएमएफ का हो या फिर वर्ल्ड बैंक का हो या फिर WHO का हो। स्थापना का जो क्रम है कि पहले कौन स्थापित हुआ, उसके बाद क्यों स्थापित हुआ, उसके बाद कौन सा स्थापित हुआ, क्योंकि जब मैचिंग के सवाल आते हैं, मान लीजिए आईएमएफ की बात करेंगे साथ ही साथ WHO की बात करेंगे, तो इधर आपका 7 अप्रैल या फिर अप्रैल, केवल अप्रैल 1990, 1948 दे देंगे और 1945 दे देंगे, तो आपको उसमें कभी-कभी मैचिंग के जो सवाल आते हैं चार ऑप्शंस के या फिर तर्क वाले जो सवाल आते हैं, उनमें ये जो समय है, ये जो तिथियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिद्ध होती हैं। तो जो विश्व स्वास्थ्य संगठन था उसकी स्थापना कब हुई? 7 अप्रैल 1948 को। WHO के संविधान को 22 जुलाई 1946 को स्वीकार किया गया था। जो WHO का संविधान था वह 22 जुलाई 1946 को स्वीकार किया गया था। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है, वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का या WHO का जो मुख्य उद्देश्य है वो सभी लोगों के स्वास्थ्य स्तर को उच्चतम बनाना है। मतलब विश्व के जितने भी निवासी हैं, विश्व में जितने भी लोग हैं, उन सबके स्वास्थ्य स्तर में निरंतर सुधार करके उसको ऊंचाई पर पहुंचाना है। और इसका मुख्यालय विश्व स्वास्थ्य संगठन या डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य संगठन के तत्वाधान में हर साल इसके स्थापना दिवस पर सात अप्रैल को मनाया जाता है। मतलब जैसे कि अभी चर्चा की कि जो विश्व स्वास्थ्य संगठन था वह सात अप्रैल 1948 को स्थापित हुआ, तो इसी तिथि को मतलब सात अप्रैल को ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ डे जो मनाया जाता है पूरे विश्व में, विश्व स्वास्थ्य दिवस जो मनाया जाता है वह विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जो कि सात अप्रैल है। भारत में विश्व स्वास्थ्य संगठन का कार्यालय कहां पर स्थित है? तो इसका कार्यालय नई दिल्ली में स्थित है। भारत में विश्व स्वास्थ्य संगठन या डब्ल्यू एच ओ का जो कार्यालय है वह नई दिल्ली में स्थित है। विश्व स्वास्थ्य संगठन में वर्तमान में एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं तथा दो संबद्ध सदस्य भी हैं। तो संबद्ध सदस्य है और एक सौ तिरानवे कुल सदस्य देशों की संख्या है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन की वर्तमान निदेशक डॉक्टर मार्गरेट चांग हांगकांग की, जो कि हांगकांग हांगकांग की निवासी हैं, ये हैं। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के वर्तमान निदेशक कौन है? डॉक्टर मार्गरेट चांग, जो कि हांगकांग के निवासी हैं। सो फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के पार्ट टू में हमने चर्चा की आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और डब्ल्यू एच ओ की। अंतर्राष्ट्रीय संगठन पार्ट थ्री में हम यूनिसेफ और सार्क तथा अन्य जो महत्वपूर्ण संगठन है उनकी चर्चा विस्तृत रूप से करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना मत भूलें और अधिक से अधिक शेयर करें जिससे अधिक लोग इसका लाभ प्राप्त कर सकें। अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और फेसबुक की लिंक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फेसबुक पेज और फेसबुक ग्रुप दोनों लिंक जाकर प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप फ्री में पीडीएफ्स पाना चाहते हैं तो अपना मेल आईडी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, जिससे जो पीडीएफ्स हैं जो हम टाइम टाइम पे प्रोवाइड कराते रहते हैं हमारे स्टूडेंट्स को फ्री में, वो हम आपको प्रोवाइड करा सकें। So friends, thanks for watching, thank you.